नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बताऊंगा आपको यदि आप हर्बल लाइफ के प्रोडक्ट्स, वेट लॉस प्रोडक्ट्स या कोई से भी प्रोडक्ट लंबे समय तक यूज़ करते हैं तो इससे आपको क्या साइड इफेक्ट हो सकता है। और दोस्तों साथ में ये भी बताऊंगा कि आपको उसको लेने का क्या तरीका होता है। दोस्तों मैं अभी जो आपको वेट लॉस प्रोडक्ट पे बता रहा हूँ कि आपको कैसे कैसे इसका उपयोग करना होता है। साथ ही यदि आप लंबे समय तक यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों आप पता है आपको कि वेट मैनेजमेंट करने के लिए लोग बहुत टाइम तक इसका यूज़ करते हैं, रेगुलर करते रहते हैं, क्योंकि जैसे ही वो छोड़ते हैं उनको लगता है कि मेरा वेट बढ़ गया है। वो अच्छी तरीके से गाइडलाइन जो कि आपको मतलब आपके कोच बताते हैं उनकी देखरेख में आप करते नहीं हैं, तो आपको लगता है कि हमें बहुत टाइम तक इसको लेना होगा, या फिर कुछ लोग तो ऐसे सोचते हैं कि हमें ज़िंदगी भर ये लेना ही होगा, वो इसकी क्वांटिटी कम ले कर लेते हैं लेकिन वो लेते रहते लेते रहते लेते रहते हैं। दोस्तों किसी भी चीज़ की आप यदि बहुत ज़्यादा हैबिट करते हैं तो वो आपकी सेहत के लिए सही नहीं होता दोस्तों। वैसे तो ये न्यूट्रिशन है, आपके न्यूट्रिशन फूड है, एक तरीके का खाना, लेकिन दोस्तों इसके अंदर भी कुछ जैसे आपके एफ्रेश है और दोस्तों सेलुलेस टैबलेट है और एक्टिव फाइबर कॉम्प्लेक्स है, ये दोस्तों कुछ अलग चीज़ें भी है। इसके अलावा प्रोटीन है तो प्रोटीन भी है और शेक भी है, ये शेक है। तो दोस्तों इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट मिलकर ये बने होते हैं, आप देख सकते हैं। क्योंकि यदि किसी चीज़ की अति हो रही है, बहुत ज़्यादा आप उसका उपयोग कर रहे हैं तो आपकी सेहत को नुकसान कर सकता है दोस्तों। तो इसको कैसे यूज़ करना है और कितने टाइम तक यूज़ कर सकते हैं आप, ये बताता हूँ मैं। उससे पहले मैं दोस्तों बता दूँ कि मैंने गिव अवे रखा था जिसमें पिछले अपने वीडियो मंडे को, और मैंने कहा था कि उसमें आप यदि आप दो अच्छे से Comment करते हैं और वीडियो को लाइक करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके रखते हैं तो मैं उसका रिजल्ट बताऊंगा आपको इस मंडे यानी आज। लेकिन दोस्तों जो वो सॉफ्टवेयर है वो अभी थोड़ा वर्क नहीं कर रहा, तो मैं दो तीन दिन में जैसे ही वो सॉफ्टवेयर अच्छी तरीके से वर्क करेगा मैंने उसमें पूरा आपको करके दिखाऊंगा और जो भी हमारा विनर रहेगा उसको हम 50% डिस्काउंट में आपको जो प्रोडक्ट है हर्बल लाइफ वेट लॉस के, जिसमें मैंने बताया था आपको शेक, प्रोटीन पाउडर, अफ्रेश, तो वो 50% डिस्काउंट में आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो दोस्तों आप बेफिक्र रहिए, मैंने सब नोट कर लिया है और वो उस ऐप में आपको एकदम सही तरीके से बताऊंगा और आगे भी गिव अवे लाता रहूँगा, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखें और अच्छे से Comment भी करते रहें। अब मैं बता दूं दोस्तों कि आप शेक लेते हैं तो आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे ए है, vitamin B one, B two, ऐसे करके बहुत सारी, प्रोटीन भी। दोस्तों प्रोटीन भी आपको ऐसा नहीं कि हद से ज़्यादा आप ले सकते हैं, और दोस्तों शेक भी आप ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा लें। इसको कैसे लेना होता है दोस्तों कि आप जैसे मान लीजिए ये आप कोर्स कर रहे हैं चार पाँच महीने का, तो दोस्तों आपको इसके अंदर जैसे बॉडी को हैबिट लग चुकी है इस चीज़ की, तो मतलब हर चीज़ में मतलब गैप ज़रूरी होता है। जैसे आप यूज़ करें उसके बाद पंद्रह बीस दिन का आप गैप दे दें, और फिर वापस से चालू करें यदि आप लॉन्ग समय तक रहते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं बता दूं कि मैंने ऐसे बहुत सारे मतलब तरीके बताए वीडियोस में जिससे आप अपना इसको छोड़कर भी वेट मेंटेन कर सकते हैं और उससे क्या है कि दोस्तों आपका वेट बढ़ेगा नहीं और आपको बहुत ही मतलब अच्छा लगेगा, आपको मतलब आपका खर्चा भी ज़्यादा नहीं होगा। वैसे तो न्यूट्रिशन है दोस्तों, लेकिन एफ्रेश है जैसे मान लीजिए उसमें भी कैफीन है और दोस्तों ये ज़्यादा लेंगे तो आपको शरीर को नुकसान भी कर सकता है। तो यही है कि आप इसको जैसे मतलब लीजिए, आप फिर ब्रेक दीजिए कुछ टाइम के लिए, जैसे 15-20 दिन के लिए ब्रेक दे दिया, फिर ये इससे क्या होगा दोस्तों बॉडी को हैबिट नहीं लगेगी और हैबिट नहीं लगेगी दोस्तों तो फिर वो सही भी रहेगा। और जो लोग हैं मतलब इसको रेगुलर लेते रहते हैं तो दोस्तों उनमें कुछ चीज़ें देखी गई है, जैसे पैर में झंझनाहट होना दोस्तों, और आपका मतलब एक समय ऐसा आता है कि थकावट होने लग जाती है। पहले तो एक्टिव रहती है बॉडी, फिर थोड़ी थकावट सी होने लग जाती है यदि आप बहुत ज़्यादा इसको मात्रा में लेते ही जाते लेते जाते। और फिर क्या है दोस्तों, फिर एक टाइम ये भी होता है कि आपको खाने की भूख कम लगने लग जाती है और सिर्फ इसकी आदत होने लग जाती है। तो इस चीज़ों का भी आप ध्यान रखें दोस्तों, गैप कर कर के लें। और दोस्तों फ्लेवर है वो भी चेंज करके लें, जैसे मान लीजिए शेक अभी आपने ये चॉकलेट फ्लेवर का है, इसको मैंगो में ले लीजिए, कभी आप दूसरा ले लीजिए, और ऐसे करते करते आप चेंज कीजिए, जैसे वनीला ले सकते हैं। और प्रोटीन तो वही है। तो दोस्तों कभी क्वांटिटी जैसे कुछ टाइम बाद, जैसे मान लीजिए प्रोटीन की एक चम्मच ले रहे हैं तो कुछ टाइम बाद आधी चम्मच लिए, ऐसे मतलब बदल बदल के लेना ज़्यादा सही रहता है दोस्तों। और शे आपके हैप्रेश के भी जैसे दो चम्मच ले रहे हैं आप, अच्छे बहुत टाइम तक ले लिया आपने मान लीजिए, फिर उसको थोड़ा कम क्वांटिटी में करें, फिर थोड़े दिन बंद करें, फिर वापस से बढ़ा लें। क्योंकि दोस्तों क्या है कि ये चीज़ें करेंगे तो आपकी बॉडी में हैबिट नहीं लगती और किसी भी चीज़ की हैबिट नहीं लगनी चाहिए। इसके अलावा जैसे सेलुलोज टैबलेट्स है, इसके अंदर एक्टिव फाइबर है, तो उसको भी आप रेगुलर नहीं करें दोस्तों, जितना लेना आपके कोच ने बताया आपको उस टाइम तक आप उसको यूज़ कीजिए, लेकिन दोस्तों फिर उसको छोड़ दीजिए आप, और फिर आपको लगता है तो फिर ले लीजिए। ऐसे करते करते आप करेंगे दोस्तों तो धीरे धीरे आकर आप मतलब प्रोडक्ट को भी छोड़ सकते हैं और आपको साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। वैसे तो दोस्तों मैं बता रहा हूँ आपको हर्बल है, ये न्यूट्रिशन है, आपके साइड इफ़ेक्ट इतना नहीं करता, लेकिन दोस्तों कोई भी चीज़ है जैसे पानी है, पानी भी ज़्यादा पीते हैं तो वो भी आपको नुकसान कर सकता है। ऐसे ही दोस्तों ये भी है कि आप इसको मतलब बहुत ज़्यादा लेते हैं, पानी तो चलो रोज़ की नीड होती है इसलिए वो ज़रूरी होता है और बॉडी पूरा पानी से ही मतलब चलता है। लेकिन दोस्तों ये जो चीज़ें होती है इसको आप मतलब रेगुलर नहीं रखें, इसको गैप दे दे के रखें। आप जब तक कोर्स कर रहे हैं तब तक तो रेगुलर रखें, फिर जैसे ही मतलब ज़्यादा टाइम हो रहा है तो गैप दे दे के करें। इसके अलावा बता दूं दोस्तों कि आपको यदि कुछ भी पूछना हो तो मुझे Comment कर सकते हैं, और प्रोडक्ट के रिगार्डिंग आपको कोई भी बात करनी है तो मेरे INSTAGRAM के आईडी है उस पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, जिसमें आप प्रोडक्ट को मंगवा भी सकते हैं। और दोस्तों नीचे मेरे दूसरा यूट्यूब चैनल है जिस पर मैंने ब्लॉग बनाता हूँ, तो उसको भी सब्सक्राइब कर लें, उस पर वीडियोज़ वॉच करें बहुत अच्छे अच्छे। और दोस्तों यदि आपको कुछ भी पूछना हो तो मुझे Comment करें, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।